अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Chapter number three, exercise 3.4 और पहला सवाल है हमारे पास, find the conjugate of the following. Find the conjugate of the following. अब ये कॉन्जुगेट क्या होता है, सबसे पहले आप देखिए पहला पार्ट इसका सॉल्यूशन। सॉल्यूशन के बाद एक मरतबा ये पार्ट उतारे, अंडर रूट सिक्स माइनस टू। अब आप लिखेंगे टेकिंग कॉन्जुगेट। सवाल में आपसे क्या कहा हुआ था कि आपने क्या करना है, कॉन्जुगेट मालूम करना है। अब आपने लिख दिया कि टेकिंग कॉन्जुगेट। कॉन्जुगेट का मतलब होता है ये जो दो टर्म है इसे टर्म कहते हैं, ठीक है, अंडर रूट सिक्स और ये टू, ये टर्म के दरमियान जो साइन है इसे आपने क्या करना होगा, चेंज करना होगा। तो ये अंडर रूट सिक्स प्लस टू, ये हमारा क्या हो जाएगा, इस वैल्यू का या इस सवाल का क्या हो जाएगा, कॉन्जुगेट हो जाएगा। यानी कॉन्जुगेट सिर्फ क्या करना था आपने कि सॉल्व लिखने के बाद सवाल उतारा, आपने टेकिंग कॉन्जुगेट लिखा और कॉन्जुगेट से क्या हुआ कि आपने इस साइन को क्या कर दिया, चेंज कर दिया। इसी तरह आप दूसरा पार्ट इसका सॉल्व करें, सॉल्यूशन, एक मरतबा आप पार्ट उतारे, under root sorry ten plus under root ten. अब आप लिखोगे यहाँ पर टेकिंग कॉन्जुगेट, ठीक है, टेकिंग कॉन्जुगेट। अब कॉन्जुगेट से क्या होगा, यहाँ पर जगह नहीं है तो आप टेन इनके दरमियान की साइन प्लस है तो आप क्या कर दो, नेगेटिव कर दो, चेंज कर दो, ठीक है। प्लस का रेसिप्रोकल क्या होगा, उलट क्या होगा, माइनस होगा, तो आपने क्या कर दिया, साइन चेंज कर दिया, तो ये क्या हो गया, कॉन्जुगेट हो गया, ठीक है। टेन प्लस अंडर रूट टेन का कॉन्जुगेट क्या होता है, ten minus under root two. इसी तरह थर्ड पार्ट है, three minus two under root two का कॉन्जुगेट क्या होगा, थ्री प्लस टू, यहाँ प्लस है तो यहाँ पर इसका कॉन्जुगेट क्या हो जाएगा, माइनस। इसी तरह यहाँ माइनस है तो इसका क्या हो जाएगा कॉन्जुगेट, प्लस, ये प्लस है तो इसका माइनस, माइनस है तो प्लस। यानी कॉन्जुगेट क्या होता है, किसी भी दो टर्म के दरमियान का साइन चेंज करना, अगर प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस कर देना, ठीक है, ये कॉन्जुगेट होता है।